गाइस, आज की वीडियो में हम FIBER के बारे में बात करेंगे। देखिए, बहुत टाइम से लोग बोल रहे हैं कि सर FIBER सप्लीमेंट के ऊपर भी आप वीडियो बनाएं। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि FIBER होता क्या है। देखिए, FIBER दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सोल्यूबल FIBER और एक होता है इनसॉल्यूबल FIBER. अभी सोल्यूबल FIBER, जैसे कि नाम बोलता है ना सोल्यूबल, इसका मतलब ये ऐसे FIBER होते हैं जो पानी में डिसॉल्व हो जाते हैं, और क्योंकि ये पानी में डिसॉल्व हो जाते हैं इसीलिए जब आप इसे लेते हैं तो ये हमारे बॉडी फ्लूइड्स में भी डिसॉल्व हो जाते हैं, और डिसॉल्व होने के बाद ये हमारे बॉडी में एक जेल लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। अभी ये जेल लाइक स्ट्रक्चर बनाने के बाद ये हमारे गट के बैक्टीरियाज को, हमारे गट के गुड बैक्टीरियाज को ये फीड करते हैं। मतलब हमारे गट के गुड बैक्टीरियाज को ये, ये भोजन प्रदान करते हैं। फीड करने का मतलब ये उन्हें भोजन प्रदान करते हैं, आप मोटा-मोटा ये समझिए, ठीक है। अभी अगर हमारे गुड बैक्टीरिया को, गुड गट बैक्टीरिया को कोई भोजन प्रदान करेगा तो गुड गट बैक्टीरिया की ग्रोथ होगी, ठीक है, वो हेल्दी बैक्टीरिया की ग्रोथ होगी। और इन हेल्दी बैक्टीरिया की ग्रोथ होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ये जो गुड गट बैक्टीरियाज हैं ये हमारे बॉडी में इन्फ्लेमेशन, जो हमारा इन्फ्लेमेशन है उसको रिड्यूस करते हैं, साथ ही साथ ये डाइजेशन को भी इंप्रूव करते हैं। और इन दोनों बेनिफिट्स के अलावा जो सोल्यूबल FIBER का बेनिफिट है वो डायबिटीज़ को लेके भी देखा गया है, कोलेस्ट्रॉल लेवल लो करने को भी देखा गया है, और आपका ब्लड शुगर लेवल लो करने के लिए भी देखा गया है। इनफैक्ट थोड़ा सा, बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंस तो नहीं है, बट बहुत छोटा सा एविडेंस ये भी कहता है कि ये हार्ट डिसीज को भी जो है इंप्रूव कर सकता है, हार्ट डिसीज के सिम्टम्स को जो है रिड्यूस कर सकता है, आपके हार्ट को हेल्दी बना सकता है। तो ये सब जो है बेनिफिट सोल्यूबल FIBER को लेके गए हैं, देखे गए हैं। अभी सोल्यूबल FIBER के सोर्सेस क्या है, आप लोगों को मेरे स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये सब आ, कुछ सोर्सेज हैं जहां से आपको सोल्यूबल FIBER जो है मिलता है। अब हम बात करते हैं इनसॉल्यूबल FIBER के ऊपर। तो जैसे ही नाम इनसॉल्यूबल आता है, हमारे मन में जो एक चीज़ आती है वो है मतलब ये वाटर में डिसॉल्व नहीं होते। एकदम सही पहचाना आपने, इनसॉल्यूबल FIBER मतलब ये ऐसे FIBER होते हैं जो पानी में डिसॉल्व नहीं होते। देखिए, ये पानी में डिसॉल्व तो नहीं होते हैं, पर ये हमारे बॉडी में पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। आप जैसे ही इनसॉल्यूबल FIBER लेते हैं, ये हमारे बॉडी में वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और जाके हमारे बॉडी के मटेरियल से चिपक जाते हैं, जिसकी वजह से ये हमारे बॉडी के मटेरियल पे एक दबाव क्रिएट करते हैं, बल्क क्रिएट करते हैं, स्टूल बनाते हैं और हमारे स्टूल के जो है प्रोसेस को ये स्मूथ कर देते हैं। तो इससे फायदा होता है कि ये कॉन्स्टिपेशन में जो इनसॉल्यूबल FIBER होता है, ये कॉन्स्टिपेशन में आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है।
इनसॉल्युबल FIBER के भी कुछ मेजर सोर्सेज की अगर हम बात करें तो वो भी आप लोगों को मेरे स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आप चाहे तो पॉज करके इसे इत्मीनान से पढ़ सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि एडल्ट्स को जो है, आ, मतलब ह्यूमंस को, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, उन्हें कितना अमाउंट ऑफ FIBER चाहिए। सबसे पहले आप एक चीज़ जानें कि आपको ये ट्रैक करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है कि आपका FIBER सॉल्यूबल से आ रहा है या इनसॉल्यूबल से आ रहा है या दोनों को मिला के आ रहा है। हमें मोटा-मोटा ये देखना है कि FIBER पूरे दिन का FIBER जो है कितना जा रहा है, चाहे वो सॉल्यूबल से हो, चाहे वो इनसॉल्यूबल से हो, चाहे वो दोनों को मिला के हो। तो बात करते हैं मेल्स की। तो अगर आप 50 साल या उससे जवान हैं, ठीक है, तो आपको 38 ग्राम FIBER पर डे चाहिए। अगर आप 50 साल से ऊपर हैं तो आपको जो है 30 ग्राम FIBER चाहिए। अगर आप फीमेल हैं, 50 साल या उससे कम आयु है तो आपको 25 ग्राम FIBER चाहिए। अगर 50 साल से ज़्यादा आयु है तो आपको जो है 21 ग्राम FIBER चाहिए। तो ये हो गई FIBER की डेली रिक्वायरमेंट, चाहे वो सॉल्यूबल से हो, चाहे वो इनसॉल्यूबल से हो, चाहे दोनों को मिला के हो। देखिए, आपके डाइट में आपको सफिशिएंट अमाउंट ऑफ FIBER मिलता है अगर आप होल ग्रेन्स कंज्यूम करते हैं, फ्रूट्स कंज्यूम करते हैं, वेजीज कंज्यूम करते हैं, नट्स कंज्यूम करते हैं, तो आपको अच्छी खासा खासी अमाउंट में जो है FIBER मिल जाता है। पर फिर भी हम FIBER सप्लीमेंट के बारे में बात करेंगे और हम ये भी जानेंगे कि FIBER सप्लीमेंट के साइंटिफिक रिसर्च प्रूवन बेनिफिट्स क्या हैं और क्यों, किस कंडीशन में आपको FIBER सप्लीमेंट चाहिए। तो सबसे पहले FIBER सप्लीमेंट के कुछ साइंटिफिक बेनिफिट्स के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए 2014 में एक मेटा एनालिसिस हुआ जो कि पब्लिश हुआ था अमेरिकन जर्नल ऑफ गैस्ट्रोएंटरोलॉजी में, जिसमें 14 क्लिनिकल स्टडीज को जब रिव्यू किया गया तो ये पाया गया कि वो पार्टिसिपेंट्स जो लोग FIBER सप्लीमेंट लेते थे, स्पेशली सॉल्यूबल FIBER सप्लीमेंट, उनमें आईबीएस के सिम्टम्स इंप्रूव हुए हैं एज कंपेयर टू उन पार्टिसिपेंट्स के जो लोग सॉल्यूबल FIBER सप्लीमेंट नहीं लेते थे। ठीक है, तो आईबीएस के सिम्टम्स इंप्रूव होने के साथ-साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स FIBER सप्लीमेंट के देखे गए हैं। जैसे कि हार्वर्ड हेल्थ आर्टिकल की अगर हम बात करें तो जो FIBER सप्लीमेंट है वो आपके हार्ट डिसीज को लेके बेनिफिट देखे गए हैं, डायबिटीज को लेके बेनिफिट देखे गए हैं, कॉन्स्टिपेशन को लेके बेनिफिट देखे गए हैं, इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी बेनिफिट्स को लेके जो है रिसर्च में जो है इसके आ, जो है प्रूवन प्रूवन मेथड जो है देखे गए हैं। तो ये सब बेनिफिट्स जो है FIBER सप्लीमेंट को लेके देखे गए हैं। हम बात कर लेते हैं FIBER सप्लीमेंट के साइड इफेक्ट्स के बारे में भी, इसके सेफ्टी के बारे में भी। तो देखिए 2017 सितंबर में एक रिव्यू पब्लिश हुआ था international journal of molecular medicine में। इसके according fibre supplement human consumption के लिए एब्सोल्युटली सेफ है, पर अगर आप इसे बहुत ही रैपिडली अपने बॉडी में इंट्रोड्यूस करेंगे तो ये आप में एब्डोमिनल ब्लोटिंग जैसे साइड इफेक्ट्स क्रिएट कर सकता है। अभी हम बात करें FIBER सप्लीमेंट आपको क्यों चाहिए। सबसे पहले आप एक चीज़ यहाँ समझें कि आपको भरपूर मात्रा में, मतलब जितना रिकमेंडेड गाइडलाइन है FIBER इंटेक की, वो आपको अच्छा खासा मिल जाता है आपके होल ग्रेन्स में, फ्रूट्स में, वेजीज में, नट्स में। और ये जो आपको फूड के थ्रू FIBER मिल रहा है ना, इसे कोई भी रिप्लेस नहीं कर सकता, ये सबसे बेस्ट FIBER है। पर अगर किसी भी रीजन की वजह से आप में FIBER नहीं आ पा रहा है, फॉर एग्जांपल बहुत सारे ऐसे इंडिविजुअल होते हैं जो बहुत ही हाई प्रोटीन डाइट फॉलो करते हैं, कार्बोहाइड्रेट कंटेंट लो होता है उनके डाइट में, या फिर कीटो डाइट फॉलो करते हैं, तो उनमें ये रिकमेंडेड FIBER इंटेक लेना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। उस कंडीशन में you can introduce fibre supplement. और FIBERSUPPLEMENT अगर हम बात करें कौन सा सोल्यूबल FIBERSUPPLEMENT है जो बहुत ही अच्छा है, वो है PSYLLIUMHUSKPOWDER. आपको ईजिली मेडिसिन शॉप पे मिल जाता है, बहुत ज़्यादा रेट भी नहीं है इसके। पर बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो PSYLLIUMHUSKPOWDER सप्लीमेंट जिनको गल्प करने में, अंदर लेने में बहुत ही दिक्कत होती है। तो अगर आप ऐसे इंडिविजुअल हैं तो आप EVERYDAY FIBER ले सकते हैं। देखिए जो EVERYDAY FIBER है उसकी खासियत क्या है, ये एक तो जो फ्रांस में 100% नॉन जीएमओ मेज होता है उससे डिराइव किया गया है, और इसे अगर आप पानी में मिलाएंगे तो ये एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाता है, मतलब इसका कोई कलर नहीं है, इसका कोई स्मेल नहीं है, इसकी कोई ओडर नहीं है। तो अगर आप इसे किसी को पिलाएंगे ना एक पानी में घोल के, तो वो समझ ही नहीं पाएगा कि इसमें कुछ मिला हुआ है या नहीं, मतलब उसको लगेगा कि मैं सिर्फ और सिर्फ एक गिलास पानी पी रहा हूँ, इसमें किसी ने कुछ मिलाया नहीं। तो अगर आप ऐसे इंडिविजुअल हैं जो PSYLLIUMHUSKPOWDER गल्प नहीं कर पा रहे हैं, उस केस में आप EVERYDAY FIBER भी ले सकते हैं। इसकी एक टीस्पून में आपको 5 ग्राम FIBER मिलता है, ठीक है। और इसका जो प्राइस है वो 100 ग्राम्स का प्राइस आपको थ्री हंड्रेड सेवेंटी नाइन रुपीज़ का जाएगा, मतलब थ्री हंड्रेड सेवेंटी नाइन रुपीज़ में लगभग आपको 17 सर्विंग्स मिलती है। तो कोई भी ऐसा दिन जब आपका FIBER इंटेक पूरा नहीं हो पा रहा है या पूरे दिन में आप किसी भी रीज़न की वजह से FIBER इंटेक पूरा नहीं कर पा रहे हैं, तो उस केस में आप PSYLLIUMHUSKPOWDER की एक टीस्पून लें। अगर PSYLLIUMHUSKPOWDER आपको दिक्कत लग रहा है पीने में तो आप अपने घर में EVERYDAY FIBER रखें, आप इसे लें। पर गाइस प्लीज़ यहाँ पे मैं रिपीट करना चाहूँगा कि महंगे महंगे FIBERSUPPLEMENT ना लें। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है इंटरनेशनल ब्रांड के एक्सपेंसिव FIBERSUPPLEMENT लेते हैं, और वो लोग लेते क्यों हैं FIBERSUPPLEMENT? क्योंकि कुछ यूट्यूबर जो है ऐसे हाथ में ऐसे एक FIBERSUPPLEMENT का डब्बा पकड़ लेंगे, थंबनेल खिंचवा देंगे और लिखेंगे कि FIBERSUPPLEMENT से करें फैट लॉस। देखिए गाइस प्लीज़ अंडरस्टैंड, ये सब आप मत करें। फैट लॉस आपकी डाइट से होता है, आपकी एक्सरसाइज से होता है, आपकी डिसिप्लिन से होता है। FIBER आपको अच्छा खासा डाइट में मिलता है, you don't need to take extra fibre. अगर किसी वजह से FIBER पूरा नहीं हो पा रहा है उस केस में you introduce fibre to your body, सिर्फ उस दिन इंट्रोड्यूस करिए। तो गाइस उम्मीद करता हूँ FIBERSUPPLEMENT पे लेके जो लोग मुझसे वीडियो की डिमांड कर रहे थे उन्हें आज का वीडियो अच्छा लगा हो, काफ़ी नॉलेजेबल लगा हो, और ऐसे ही साइंटिफिक रिसर्च बेस्ड और knowledgeable with no bullshit videos अगर आपको देखने हैं तो आप जाके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी जरूर हिट करें। मिलता हूं आपसे अपने अगले वीडियो में guys, till then be healthy, take care and जय हिंद।